नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. श्रावण कृष्ण द्वितीया 23 जुलाई, क्या कुछ खास आज के दिन में रहेगा आपके जीवन में? कितना उठापटक, कितना उतार चढ़ाव कुछ आने वाला है, इसकी पूरी जानकारी देंगे। एक स्पेशल जानकारी है कि गुवाहाटी का जो तारीख है वो थोड़ा सा आगे बढ़ गया है मानसून वगैरह की वजह से, और इधर फ्लाइट वगैरह में भी थोड़ा सा उठापटक चल रहा था, तो सेफ्टी रीज़न से हमने इसको थोड़ा पोस्टपोन किया है। नई डेट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, 8 तारीख के आसपास से है अगस्त में, जिसकी वजह से बाकी की भी डेट्स थोड़े से सफल हुए हैं। और जयपुर और भोपाल एज it is रहेगा। मित्रों, आप सबके प्यार की बदौलत चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ रही हैं। आप सबके प्यार की बदौलत नया जो सेगमेंट हमने आरंभ किया है, शुभ जन्मदिन का आयुष्मान भव, हमारे कार्यालय में जिसका भी जन्मदिन हो वो हमारे कार्यालय में मात्र 501 रुपये में उस वर्ष की विशेष आहुति डलवा सकता है। ये हमने एक नया एक्सपेरिमेंट आप सबके प्यार में आरंभ कर दिया है और सफलता असफलता पर मैं ध्यान नहीं देता, बस शुरू करता हूं तो बस शुरू कर देता हूं। भाव पवित्र होता है, कल्याण का होता है और सकारात्मक होता है। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
श्रावण माह कृष्ण पक्ष द्वितीया तिथि है आज। चंद्रमा मकर में सुबह नौ बज के बीस मिनट तक, उसके बाद कुंभ राशि में चंद्रमा का प्रवेश। नक्षत्र रहेगा आज का धनिष्ठा, ये मंगल का नक्षत्र है, और योग रहेगा आज का आयुष्मान, तदनुसार दिनांक 23 जुलाई दिन मंगलवार। राहुकाल दोपहर 3 से 4:30 तक और गुलिक काल दोपहर 12 से 1:30 तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए त्याज्य है। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। हर कार्य आपके संपादित होते हैं। आगे बढ़ते हैं और अब मेष से लेकर मीन तक जान लेते हैं आज के दिन का हाल, आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, अवरोधों से बाहर निकलने का अवसर मिलेगा। पढ़ाई में आज खूब मन लगेगा, सकारात्मकता बनी हुई है। व्यापार आपके लिए अनुकूल है, बिजनेस में किसी प्रकार की समस्या नहीं है। अलग प्रकार का शुभ प्रभाव आपके साथ जुड़ा रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ इधर-उधर की चीज़ें आपको अचानक से परेशान कर सकती हैं, थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र हर कदम पर आपको अनुकूल प्रभाव दिखाएगा, सकारात्मक प्रभाव दिखाएगा। दाम्पत्य जीवन को लेकर के थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है, संभल कर चलने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य, कमर दर्द और पेट की समस्या दिखाता है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पे आज चंदन पाउडर लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, आज की स्थिति कुछ मसलों पर डावाडोल रहेगी, क्योंकि कुंभ में जब आएगा चंद्रमा तो आपके लिए कुछ हद तक परेशानी का कारण बनेगा। चंद्र संक्रांति है आज और दिन दिन में है। शिक्षा में प्रभाव पड़ेगा, आज पढ़ाई प्रभावित होगी। व्यापार बेहतर परिणाम दे रहा है, किसी प्रकार की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अवश्य सकारात्मक स्थिति लाएगा। सरकारी क्षेत्र संभल कर चलने की ज़रूरत है, रिस्क नहीं लेना है। दाम्पत्य जीवन एक निश्चित नियत समय पर तार चढ़ाव आज दिखाएगा। सप्तमेश मंगल की स्थिति बहुत अनुकूल नहीं है। स्वास्थ्य, हार्ट की प्रॉब्लम और माइग्रेन की समस्या दर्शाता है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ जल आदि जैसे तरल पदार्थ का दान करें। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, अष्टम और नवम में चंद्रमा का प्रभाव रहेगा आज। सुबह नौ बजकर के बीस मिनट तक चंद्रमा अष्टम में है, मकर राशि में। मानसिक द्वंद्व बढ़ेगा, मन आपका परेशान रहेगा। अचानक किसी विषय पर आप उतार चढ़ाव महसूस करेंगे। शिक्षा बहुत अच्छी नहीं हो पाएगी। व्यापार हर तरह से आपके लिए अनुकूल है, बिजनेस में सकारात्मकता है, उत्तम प्रभाव आज बिजनेस में दिखेगा।
प्राइवेट सेक्टर अचानक किसी विषय पर बॉस के साथ अंतर्द्वंद्व पैदा करेगा, वैचारिक मतभेद जागृत हो जाएगा। कार्य क्षेत्र में मन कम लगेगा। सरकारी क्षेत्र बहुत सकारात्मक है, हर तरह से आपके लिए अनुकूल स्थितियां पैदा करता है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति कुछ उतार चढ़ाव तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि आपकी राशि मिथुन है। स्वास्थ्य जुकाम खांसी के साथ साथ पेट संबंधी दिक्कत बढ़ेगी आठवें के चंद्रमा के कारण। उपाय के तौर पर आज भगवान श्री गणेश को एक दूर्वा अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, परेशानियों से बाहर निकलने का अवसर आज परमपिता परमेश्वर की कृपा से दोपहर बारह के बाद प्राप्त होगा। शिक्षा बेहद सामान्य से बेहतर है, पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। व्यापार भी आज अच्छी तरह से आप संपन्न कर रहे हैं, बिजनेस में कुछ सकारात्मकता स्वतः पैदा होगी। प्राइवेट सेक्टर को आज एक नए जोन में लेकर जाने की आवश्यकता है। चीज़ें बेहद अनुकूल और सकारात्मक रहेंगी। सरकारी क्षेत्र आप पर नुकसान दे रहा है। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के साथ तालमेल की कमी है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कर्क राशि वालों को जुकाम खांसी के साथ साथ दांतों की तकलीफ दिखाता है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कर्क है? प्रभु शिव का ध्यान करें, ओम नमः शिवाय का इक्कीस बार जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, आज चंद्रमा पंचम और आज चंद्रमा दसम और एकादश में रहेगा। सुबह नौ बजकर बीस मिनट तक दसम भाव में और फिर एकादश भाव में रहेगा। पढ़ाई बेहतर ढंग से करने में आप कामयाब होंगे, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। व्यापार थोड़ा सा उतार चढ़ाव दिखा रहा है, समझदारी का परिचय दे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई शुरुआत, नया आरंभ और बेहतर आरंभ कर रहा है। सरकारी क्षेत्र रिस्क लेना भारी पड़ेगा। स्वास्थ्य, सर में दर्द, भारीपन, कमर दर्द, शोल्डर्स पेन आदि हो सकता है। क्या उपाय करना है? अपने मस्तक पर गुलाब जल से तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत बावन। कन्या राशि, पंचम और छठे में आज चंद्रमा संचरित रहेंगे। शिक्षा में पूर्णता रहेगी। शिक्षा की स्थिति बहुत अनुकूल है। व्यापार कुछ मामलों में आज आपको परेशान कर सकता है। बिजनेस की स्थिति को संभालने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर कई जगह पर आपको आज परीक्षा की स्थिति पैदा करेगा। कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र हर कदम पर आपके लिए लाभ की स्थिति ला रहा है। दाम्पत्य जीवन उतार चढ़ाव बढ़ा देगा। पति पत्नी के बीच तालमेल हर प्रकार से उतार चढ़ाव से युक्त करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कन्या राशि पेट और स्किन की प्रॉब्लम दर्शाएगा। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कन्या है? आज 23 जुलाई को सरसों का तेल उल्टी हथेली में लेकर शिवलिंग पर अर्पित कर दे। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। तुला राशि, चतुर्थ और पंचम में चंद्रमा आज संचरित होंगे। शिक्षा में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। कोई रिजल्ट निगेटिव आने से मन बड़ा बेचैन रहेगा। आज आपका सोचा जैसे कोई रोक रहा होगा। व्यापार के क्षेत्र में बात करें तो रिस्क लेना भारी तो पड़ सकता है, अतः थोड़ा अपने आप पर कंट्रोल चलें। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति हर कदम पर आपको अनुकूलता दे रही है। प्राइवेट सेक्टर सुगम स्थिति ला रहा है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक परिणाम प्रदान करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। दाम्पत्य जीवन की स्थिति, पति पत्नी के बीच तालमेल थोड़ा सा परेशान करने वाला है, उतार चढ़ाव से युक्त है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर तुला राशि वालों को कच्चा दूध शिवलिंग पर अर्पित करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, तृतीय और चतुर्थ के साथ संबंध रहेगा चंद्रमा का। चंद्रमा जो कि आपका भाग्येश है, भाग्य साथ दे रहा है, क्योंकि भाग्येश की भाग्य पर दृष्टि सूर्योदय के समय पर रहेगी।
शिक्षा की स्थिति सकारात्मक है, अनुकूल है। व्यापार थोड़ा तकलीफ की स्थिति में है, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है व्यापार की, अचानक परेशानी बढ़ सकती है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ उत्तम परिणाम देगा, सकारात्मक परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र को साधने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति उतार चढ़ाव से युक्त समय है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर सामान्य जल का तिलक कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। धनु राशि, द्वितीय और तृतीय में चंद्रमा का प्रभाव रहेगा। पढ़ाई थोड़ी थम कर चल रही है, शिक्षा बहुत अच्छी नहीं है, संभल कर रहने की आवश्यकता है। व्यापार आपके लिए अच्छा रहेगा, जैसा आपने सोचा वैसा परिणाम देगा, बिजनेस की चिंता नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई शुरुआत दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर में सकारात्मक प्रभाव बढ़ा रहेगा। सरकारी क्षेत्र को संतुलित करने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर को संतुलित करें। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति भावनात्मक विचारों की कमी है, संभल कर चलें। स्वास्थ्य के मामले में आंख की समस्या और लीवर की समस्या हो सकती है। धनुराशि वालों को प्रयोग के तौर पर आज श्रीहरि का ध्यान करना है, हालांकि वो शयन मुद्रा में है। ओम विष्णवे नमः 21 बार जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। बात करेंगे मकर राशि की। चंद्रमा आपकी ही राशि में है। पढ़ाई फिर भी ठीक है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। व्यापार थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर जैसा आपने विचार किया उसके हिसाब से आपको परिणाम मिलेगा। आज रिस्क लेना आपके लिए फल जाएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को बेहतर करने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज चंद्रमा की सुबह सुबह दृष्टि प्रातः 10 बजे तक के अंदर में जो भी मैटर हैं कुछ उतार चढ़ाव वाले, उनको उनका हल निकल जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? मस्तक पर अपने गुलाब जल से तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बावन। कुंभ राशि, चंद्रमा द्वादश भाव में आज सूर्योदय के समय में रहेगा, फिर आपकी राशि में प्रवेश करेगा। बाहरी लोगों से मदद लेने में आप कामयाब होंगे। कुछ परिस्थितियां आपके लिए आज बहुत अनुकूल और सहज रहेंगी। शिक्षा में आज कुछ बड़ा और सकारात्मक रहेगा। व्यापार हर कदम पर आपको लाभ दे रहा है। व्यापार में अवसर अच्छे मिल रहे हैं, सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आप बेहतर करने में कामयाब होंगे। जो चीज़ें बिगड़ रही हैं उनको ठीक कर सकते हैं आज कुंभ राशि वाले। प्राइवेट सेक्टर में एक नई शुरुआत आपका इंतजार कर रही है। जो परेशानियां हैं उनसे आपको मुक्ति के साधन मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र ऐसी स्थिति में नहीं जैसा आपने सोचा है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे को समझने में कामयाबी मिलेगी। परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, सकारात्मक प्रभाव रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी की शिकायत रहेगी आज। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर माँ गायत्री को प्रणाम करते हुए ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, तीन बार इसका जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। चर्चा अंतिम राशि मीन की। चंद्रमा मीन राशि वालों के लिए एकादश और द्वादश में आज आएंगे। पढ़ाई कमोबेश ठीक ठीक है, शिक्षा में कोई दोष नहीं है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। व्यापार बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, कुछ मसलों पर बिजनेस आज आपको परेशान करेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई शुरुआत दे रहा है जिस पर आपको गर्व होगा। सरकारी क्षेत्र में नई शुरुआत के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर अभी थोड़ा उलझन दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, परमात्मा की कृपा हर कदम पर रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में खांसी की शिकायत, जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है मीन वालों को आज? गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। राशियों के बाद आज एक अच्छे विषय पर प्रकाश डालने जा रहे हैं।
शनि का संबंध नशे के द्वारा कैसे होता है, इस पर आज हम प्रकाश डालेंगे। शनि का संबंध नशे के द्वारा, देखिए बहुत ध्यान से समझिएगा इसको। अगर किसी की कुंडली में शनि जलीय राशि कर्क मीन में हो, अगर किसी की कुंडली में शनि चर राशियों मेष कर्क तुला मकर में हो, अगर किसी की कुंडली में शनि द्वितीय भाव से संबंध बनाए तो ऐसा जातक अथवा जातिका शनि की दशा अंतर्दशा में दुर्व्यसन, शराब, सिगरेट, ड्रग्स आदि जैसे नशे की गिरफ्त में आ जाता है। अनुभूत है ये, किताबी नहीं है, आजमाया हुआ, प्रैक्टिकली देखा हुआ। ध्यान दीजिएगा, ये स्थिति होती है शनि के द्वारा। उपाय के तौर पर शनि स्तोत्र का पाठ, गायत्री मंत्र का एक माला जाप डेली, प्रातः जल्दी उठना, रात्रि जल्दी शयन शुभ होगा। अब आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर और सक्सेस की। पहले सक्सेस की, इंडेक्स फिंगर में बस हल्दी लगा लीजिए, आज हो गया काम। अब आज का भाग्याक्षर मेष, भाक्षर वृषभ या मिथुन, का अक्षर कर्क, पा सिंह, च अक्षर कन्या, ता तुला, ग अक्षर वृश्चिक, झ धनु, य अक्षर मकर, ख कुंभ, व अक्षर मीन, ल। ये शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर लिखें और अपने पास रख लें। चलते चलते दिनांक 23 जुलाई का आयुष्मान भव है। तो जिसका आज जन्मदिन है, अभी भी समय है, nine three five four six one nine two five zero पर व्हाट्सएप करके आप तुरंत अपने शुभ जन्मदिन का प्रयास, अ, विशेष आहुति के साथ करवा सकते हैं। आचार्य शिवम मिश्रा जी का नंबर है। मेरी तरफ से जो प्रयोग रहेगा, एक बरगद का पौधा लगा दीजिएगा, 3 बच्चों को आज कुछ खाने के लिए दीजिएगा और नमक का दान करिएगा। चंद्रमा आज मकर राशि में है सूर्योदय के समय में, तो म-, नमक का दान बेहद शुभ होगा। आपके मन में आएगा कि किसको दे, तो भैया जो ले ले उसको दे दीजिए। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी आज 23 जुलाई को जिसकी भी शादी की सालगिरह है, एक माला गायत्री मंत्र पति पत्नी मिलकर जाप करें, किसी जरूरतमंद को खाना खिलाएं और अपने हाथों से दो बरगद के पौधे कहीं लगा दें। बस हमारी शुभकामनाएं आप सबके लिए। आज के लिए इतना ही, मैं अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें। जय श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।